बिस्मिल्लाइ अर्मार रहीम, अस्ताम लेक्म विएर्स, वेल्कम बाक टू फूट सेग्मेंट, उम्मीद है आप सब खेरियत से होंगे, आज जो हम ट्राइ करने वाले हैं वो है औरियो केक, टिक टॉक केक के नाम से भी मशूर है, ये बहुत असान सी रेसिपी है, थ्री इं निकाल रही हूं, अगर आप चाहें तो इसके अंदर ये फेलिंग हाफ यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप भी सबके सब फेलिंग के साथ यूज करेंगे, जैसे कि कई जगा पर लोगोंने क्या भी हुआ, तो क्यूंकि शॉटनिंग बेस होती है फेलिंग, तो आपका के अगरीब बन जाते हैं, तो इनके अंदर नेक्स मैंने डालना है, एक कप दूधा मेरे पास, तो उसमेंसे मैंने हाफ कप पहले डाला है, और किंसिस्टेंसी को कंट्रोल करने के लिए, मैं इसको थोड़ा-थोड़ा करने के लिए, जैकि इसमें एक कप से जादे दूध नह स्मूध हो जाएं, कही करंबल रहना जाएं मेरे पास, तो यहाँ पर थोड़ी कंसिस्टेंसी थेखती, तो मैंने और थोड़ा-थोड़ा डूट डाला है इसके अंदर, आप देख रहे हैं, तो यह जोड़ा और लुश्रेस हो गया, थोड़ा और शाइनी और स्मूध हो ग केक के तरह नजर भी आ रहा है, इसमें हम देखने में केक बैटर की तरह और कंसिस्टेंसी थेखती होगी है, जब इस तरह से आपका हो जाए बैटर तो आपने इसके अंदर जो है, अगर इस टेज़ पर आप चाते हैं, तो आप लंब्स रिमूव करने के इसको स्टेनर से स सकते हैं, नेक्स रिमूब हो जाएगा तो हमने इसके नडालना है बेकिंग पाउडर में यहां पर तक्रीब एक टी स्पून के करीब बेकिंग पाउडर डाला है, कोशिश कीजिएगा कि आपके पास बेकिंग पाउडर रहा है, वो बेकुल फेश हो ताकि अच्छे से के काले में, हाला कि यह 3 इंग्रिजिंस केक है, असान सा है उन लोहों के लिए जिनको केक्स बेक करना बहुत मुश्किल लगता है, लेकिन उनके लिए बेज़रूरी है कि वो फ्रेश बेकिंग पाउडर यूज करें, क्योंकि अगर अगर फ्रेश ना हुआ बेकिंग पाउ डस्टिंग कोको पाउडर से करनी है, मैं इस की निए तो, आपके पासने है कोको पाउडर तो आप मेदे के साल कर सकते हैं, इतना बडा इस्व नहीं है, लिकिन थोड़ा विजिल पॉंट यू से थोड़ा बहतर लगेगा कलर बहुत ईसली फिक्स हो जाता है, मैदे के बज जो है अपने एवन में जो हमने 180 डिग्रीज पर हीट किया था उसके इंदर हमने इसको बेग करना है नेक्स्ट जो है मैंने आपे विपिंग क्रीम लिया और मैं इसको विप कर लूँगे बिल्कुल थंडी विपिंग क्रीम आपको पता है यहां का मौसम जो है यहां पर मैं पास ही पहले से स्वीटिन थी वेनिला फ्रेविड है तो यहां पर मैं पास मैंने इसको स्टिफ पीक सक वैब कर लिया है तकरीवन तयार है बॉल्स के जो साइड्स है उनको हम स्क्रेप कर लेंगे यहां पर मैं आपको दिखा नहीं हूँ कि स्टिफ पीक तो इसलिए बहुत ज्यादा राइज नहीं हुआ लेकिन ही केक आईईली इतना ही राइज होता है जितना बैटे मैंने डाला था यूसे तक रीबन आप सब्सक्राइब थोड़ा थोड़ा राइज हुआ था तो यहां पर बिल्कुल ठेंडा के लिए कि ज्यादा टाइम नहीं लगाई है इसकी विपन क्रीम की आप चाहें तो बहतर है बल्किए कि आप इसके को सरफ के साथ थोड़ा से मॉइस्ट कर लें क्यूंकि बेगिनर्स भी अगर कोई बेगिनर्स भी क्राइब करने वालें तो उनके लिए मुश्किल नहीं होगा सरफ लेकर आप उसको प्रश क कर लेंगे थोड़ा सा बेर केक लोग जो है वाज कि बहुत पॉपिलर है तो मैंने यहां पर साइट रहा है बहुत अच्छे बहुत ज्यादा हेवी फ्रॉस्टिंग नहीं की लेर्स नजर आ रही है बेर के ही होता है कि आपकी हल्की सी क्रीम भी हो और लेर साइट पे नजर हो यहां पर लेकर डॉलोपस थोड़े-थोड़े से एक टी-स्पून के खरीब तो आप उसको हलका हलका से के वास्वाट कर से सते हैं के इसको पर निकस्फाइन मैं इसको पर जो है क्यों को पाॉदर लिया हुआ और इसको मैंने इसके उपर डश कर दिया है उपर से देखन करना घर पे आप ट्राइ कर सकते हैं घरवानों को बसंद आएगा कोई केक है जल्दी बन जाता है जादा टाइम नहीं लगता है इसमें बहुत जादा मेहनत भी नहीं है और लंबी जोड़ी बेकिंग साइंस भी नहीं है तो ट्राइ कीजिएगा मुझे बताएगा को कैसा जरू कीजिएगा मैंने अपने केक को सरफ नहीं किया तो यह थोड़ा ड्राइ एंड पे रहा था आप सरफ कीजिएगा तहां पर तयार है और देखने में अच्छा लग रहा है एजी सी ड्रेसिंग है वीडियो जरूर ट्राइ कीजिएगा लाइक कीजिएगा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में बताईएगा प्रेंज के साथ रेसिपी शेयर करें हुवारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मच